नमस्कार, जोहार। आपको पता है कि 31 जनवरी को जेएसएससी कार्यालय पर छात्रों ने प्रदर्शन किया था और उस प्रदर्शन के बाद जो अराजकता हुई थी छात्रों के द्वारा नहीं, पुलिस के लाठीचार्ज के कारण और पथराव के कारण, उसी मामले पर दमनात्मक कार्रवाई करते हुए जो नामकुम थाना के पुलिस निरीक्षक है रवि कुमार केसरी, उन्होंने एक शिकायत दर्ज किया है और ये दो पन्ने का जो शिकायत है, इन दो पन्नों में उन्होंने छात्रों के ऊपर और भीड़ के ऊपर बहुत सारे आरोप लगाए हैं, मगर वो ये बताना भूल गए कि सीजीएल का जो परीक्षा है वो क्यों रद्द किया गया, किन लोगों ने दलाली की। सीजीएल जैसी महत्वपूर्ण परीक्षा तो जो 10 सालों के बाद आयोजित हो रही थी उसमें गड़बड़ी की हुई है और उसके कारण हालात बिगड़े हैं। सूचक का ये कहना है कि तीन चार हजार लोगों की भीड़ ने जेएसएससी कार्यालय पे प्रदर्शन किया, उसमें JBKSS के कार्यकर्ता थे, जेएसएसयू के कार्यकर्ता थे, मगर उन्होंने बाहरी कोचिंग संस्थानों का कोई जिक्र नहीं किया, उनके संचालकों का कोई जिक्र नहीं किया है। इस पूरे शिकायत में उनमें से एक भी नाम नहीं है। छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो पर भीड़ को उकसाने का आरोप लगाया गया है और वो बता रहे हैं कि उनके नेतृत्व में वहाँ पर भीड़ जो थी वो गेट को तोड़ी है, गेट के अंदर भीड़ जाकर के जो बिल्डिंग है, कार्यालय है, उसका शीशा तोड़ा गया है। 500 लोगों की भीड़ जाकर के वहाँ शीशा तोड़ रही है। सूचक को ये बताना चाहिए था कि इस पूरे गड़बड़ी में 500 करोड़ का जो टारगेट लोगों ने फिक्स किया था वो किन लोगों ने फिक्स किया था। जो उनके गुंडों ने अराजकता की, जो कार्यालय पर तोड़फोड़ किया, उसको लेकर के कुछ नहीं कहा गया है। आपको पता है कि JBKSS का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो शांतिपूर्ण प्रदर्शन को लेकर के है। जरूर छात्रों को लेकर के और जो पीड़ित होते हैं उसकी आवाज़ जो संगठन के लोग हैं वो उठाते रहते हैं, लेकिन जिस ढंग से जेएसएससी कार्यालय पे कोचिंग संस्थान के गुंडों गुंडों ने अराजकता फैलाई, उसको किसने हायर किया था? आरक्षी सुनील झा को पीटा गया। आरोप यह है कि हजारों की भीड़ ने हमला किया, जिसमें सिर्फ एक पुलिस वाला घायल हुआ है। आप सोच करके देखिए कि अगर हजारों की भीड़ हमला करेगी तो क्या सिर्फ एक पुलिस वाला घायल होगा? हालांकि हम लोगों को उन, उनके घायल होने पर खुशी नहीं है, हम लोग अफसोस जाहिर करते हैं कि इस तरह का टकराव नहीं होना चाहिए था। इस तनाव के बीच में प्रॉपर फोर्स का डिप्लॉयमेंट नहीं था। नीरज सिन्हा खुद ही एक बड़े अधिकारी रह चुके हैं, प्रशासन उन्होंने चलाया हुआ है। अदूरदर्शिता का ये नतीजा और ये आलम रहा है कि पर्याप्त संख्या में पुलिस फोर्स का डिप्लॉयमेंट नहीं हुआ, जिसके कारण कि हालात बेकाबू हुए हैं और उनके ऊपर हजारों की भीड़ का आरोप इसमें लगाया गया है। तो अगर हजारों की भीड़ अगर किसी एक व्यक्ति पर अगर हमला करे तो क्या उसकी जान बच सकती है क्या?
मामला सिर्फ इतना है कि उनकी कार का शीशा टूटा है। आरोप यह लगाया गया कि जान से मारने की नीयत से हमला किया गया, यह आरोप लगाया गया है। और हजारों लोगों की भीड़ ने एक व्यक्ति को टारगेट किया, वो बच कैसे गया ये लोगों को भी आश्चर्य है। जरा आप भी सोचिए कि किस ढंग का बेबुनियाद आरोप छात्रों के ऊपर लगाया गया है। क्वेश्चन सेटर को लेकर के कोई पहचान नहीं की गई है। जो क्वेश्चन सेट किए, जिन लोगों ने पटना और गया में छात्रों को रटवाया, क्या आपने उनकी पहचान की है? उनका नाम है क्या इसमें? क्या कार्रवाई कर रहे हैं आप उनके खिलाफ? माफिया बोल रहे हैं कि 500 करोड़ का नुकसान हुआ है। देवेंद्र नाथ महतो को डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये धमकी दिया जा रहा है। छात्र नेता है, आंदोलनकारी है, सबको पता है कि वो आवाज उठाते रहते हैं। और इस तरह के छात्र नेता को माफिया धमकी दे रहा है कि उनका 500 करोड़ का नुकसान हुआ है और देखते हैं कि कैसे और कौन देवेंद्र नाथ महतो को बचाता है। किस ढंग की अराजकता ये लोग झारखंड के अंदर लेकर के आए हैं, आप जो देख रहे हैं आप लोग भी सोचिए इन सब बातों पर। कोचिंग संस्थान में कितने लोग हैं जिनके ऊपर FIR हुई है? एक भी नाम नहीं है इसके अंदर। जो पढ़ाते भी हैं और सेटिंग भी करते हैं। आरोप यह भी लगाया गया कि मीडिया वालों पर हमले किए गए। अगर मीडिया वालों पे या पत्रकारों पर हमले हुए हैं तो पत्रकारों ने कितना मुकदमा किया छात्र नेताओं पर? कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। इसका मतलब है कि आप अपने पक्ष को, अपने कुनबे को बड़ा करने के लिए मीडिया वालों का सहारा ले रहे हैं। उपस्थित पुलिस वालों में जो लोग थे उन लोगों ने आइडेंटिफाई किया है, मीडिया के कैमरों के जरिए आइडेंटिफिकेशन हुआ है। तो इन कैमरों ने क्या सिर्फ JBKSS के चेहरों को ही पहचाना है? कोचिंग संस्थान के चेहरे कहाँ गए? उन चेहरों का आइडेंटिफिकेशन क्यों नहीं हुआ? इसका मतलब यह है कि यह सेलेक्टिव टारगेट किया गया है लोगों को। और सबसे सोचने वाली बात यह है, जो सबसे गंभीर बात है वो ये है कि जो कोचिंग संस्थान के जो लोग हैं उनके ऊपर अब तक कार्रवाई क्यों नहीं हुई? वो कौन लोग थे जिन लोगों ने क्वेश्चन लीक किया था? वो कौन लोग हैं जो देवेंद्र महतो को धमकी दे रहे हैं? और उन लोगों ने क्या पूंजी लगाया था जो 500 करोड़ का उनका नुकसान हो गया है? क्या पूंजी लगाया था उन लोगों ने? उन लोगों ने जेएसएससी के अधिकारियों के साथ सेटिंग की होगी, अध्यक्ष को कुछ कहा होगा, क्वेश्चन कैसे लीक हुआ? इसकी नैतिक जिम्मेवारी अध्यक्ष को लेना चाहिए, उनको इस्तीफा दे देना चाहिए। नीरज सिन्हा जी, सीधे मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि आप पद पर बने रहने के लायक नहीं है। आपके रहते, एक प्रशासनिक अनुभव वाले व्यक्ति के रहते क्वेश्चन लीक हुआ है, यह बहुत शर्मनाक है। जिन लोगों को टारगेट किया गया, जिन पे ना, जिनको नाम दर्ज किया गया है इसमें, आप देवेंद्र नाथ महतो को ले लीजिए, राज्य का बड़ा चेहरा कौन नहीं पहचानता है उनको कि वो आंदोलन के लिए जाने जाते हैं। JBKSS के सीनियर लीडर है, मनोज यादव JBKSS के सीनियर लीडर है, प्रेम नायक JBKSS के सीनियर लीडर है, महेंद्र प्रसाद भी है, लखी रामू है, संजय मेहता को कौन नहीं जानता है, सब JBKSS से जुड़े हुए लोग हैं। आप लोगों ने चेहरों को आइडेंटिफाई किया है। रविंद्र महतो हैं, योगेश भारती छात्र नेता है, जेएसएसयू के जुड़े हुए हैं, बेबी महतो हैं, जेएसएसयू JBKSS की नेत्री हैं, कोल्हान से आती हैं, कौन नहीं जानता है। आप बीना मेहता को नहीं जानते हैं क्या? महेंद्र प्रसाद मेहता महतो को नहीं जानते हैं क्या? विशाल पॉल को नहीं जानते हैं, बोकारो से संबंधित है। आप चंदन को लीजिए, आप साइना परवीन, आपका केस फॉल्स है। जो सूचक है केसरी साहब, ये मुकदमा वापस लीजिए। आप साइना परवीन पे आरोप लगा रहे हैं, वो वहां मौजूद नहीं है, आप सबूत दीजिए। तो जो लोग वहां पे मौजूद नहीं है उनको आप फ्रेम कर रहे हैं। Dev Mahto यूट्यूबर है, वो कवरेज के लिए गए थे, आपने उन पर मुकदमा कर दिया है। एक यूट्यूबर अगर आंदोलन को समर्थन करता है, छात्रों के परेशानी को अगर दिखाता है, तो आप उस पर मुकदमा करेंगे? Dev Mahto कोई नेतृ ये नेता है क्या? वो एक ऐसे आंदोलनकारी यूट्यूबर है जिन्होंने कवरेज दिया है और आप उसको फ्रेम कर रहे हैं इस पूरे मामले पर। शर्मनाक है। धारा भी आपने जो लगाया 147, दंगा का दोषी, कौन वहां दंगा फैला रहा था? जब अन्याय हुआ है छात्रों के साथ तो, तो लोग तो जुटेंगे और लोग जुटेंगे और जुट करके लोग वहां अपनी बात तो रखेंगे। आप 480, 148 आप लगा रहे हैं, घातक हथियारों से लैस होकर के दंगा, कौन वहां पर बंदूक और पिस्तौल लेकर के गया था दंगा करने के लिए, नाम बताइए जरा। 149 आपने लगा दिया है, नियम विरुद्ध जमावड़ा, आपने इसको अपराध माना है, लोग अपनी आवाज उठाने गए हैं, आप उसको नियम विरुद्ध मान रहे हैं। आपने 353 लगा दिया, तीन सौ तिरपन, लोक सेवक को काम करने से रोकने, रोकने का आरोप है। किस लोक सेवक को काम करने से रोका गया आप बताइए। 307 सबसे गंभीर धारा आपने लगा दिया, हत्या के नियत से छात्र वहां गए थे क्या? अटेम्प्ट टू मर्डर का धारा आपने लगाया है छात्रों पर, बहुत शर्मनाक है। 186 लोक सेवकों को आप काम करने से रोक रहे हैं, ऐसा आपने आरोप लगा दिया। आप 188 लेकर के आ गए, लॉकडाउन का धारा है ये, पेंडेमिक का धारा है, कौन सा पेंडेमिक पीरियड है ये बताइए जरा। 323 है। आप जानबूझ करके किसी को आप चोटिल करने का या हमला करने का आप आरोप लगा रहे हैं, किसी को पर्सनली टारगेट किया गया क्या? मॉब में अगर एक आध पत्थर किसी पे लगा है तो वो 323 का मामला है क्या? आप 332 को आप लगा रहे हैं, लोक सेवक से जुड़ा एक और धारा आप लगा रहे हैं, धाराओं की संख्या आप बढ़ा रहे हैं, आप लगा रहे हैं 504 लगा रहे हैं, अपमानित करने का धारा लगा रहे हैं। आप अध्यक्ष हैं जेएसएससी के, इसका यह मतलब नहीं कि सिर्फ आपका मान है, छात्रों का भी मान है, अपमान उनका भी हुआ है। आपने लाखों छात्रों का अपमान किया है। 28 तारीख को जिन लोगों ने परीक्षा दी है उसमें 4 लाख से ऊपर छात्र थे।
संपत्ति को नुकसान पहुंचाने की धारा आपने लगाई है कि सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचा दिया गया। JBKSS की तरफ से मैं आप सभी लोगों से अनुरोध करता हूं कि इस पूरे मामले पर आप लोग विचार कीजिए और खास करके नीरज सिन्हा जी, मैं आपसे कहना चाहता हूं, आप अध्यक्ष हैं जेएसएससी के, छात्रों के हित में काम कीजिए। आप झारखंड के अधिकारी हैं, आपकी सर्वोच्च प्राथमिकता झारखंड के छात्रों का हित है, उनके हितों की रक्षा करना है। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आप उनके हितों की रक्षा नहीं कर पा रहे हैं। बहुत दुख और शर्म की बात है। एक बार फिर से JBKSS की ओर से जो सूचक है इस पूरे मामले की, उनके इस पुलिंदे को हम लोग सिरे से खारिज करते हैं। आधा से ज़्यादा मनगढ़ंत है। जिन गुंडों ने वहां पर गुंडागर्दी की है, तोड़फोड़ किया है, उनको आइडेंटिफाई कीजिए, उनके ऊपर कार्रवाई कीजिए। आप JBKSS के बड़े चेहरों को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, बड़े चेहरों को आप चिन्हित करके उनको बुक कर रहे हैं, उनके ऊपर आप मुकदमे लाद रहे हैं, इस पे JBKSS को आपत्ति है। हम लोग अपना विरोध दर्ज कराते हैं और आपसे अनुरोध करते हैं कि इस मुकदमे को वापस लीजिए, छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ मत कीजिए। धन्यवाद, जोहार।